नमस्कार दोस्तों, exam preparation में मैं प्रियंका एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूं। और हम लोग कवर कर रहे हैं RO/ARO 2023 के लिए previous year questions. तो जो भी बच्चे समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी 2023 की परीक्षा के लिए तैयारी कर रहे हैं वो सभी इस चैनल से जुड़ करके अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। यहाँ पर दोपहर एक बजे subject wise सीरीज़ आ रही है जिसमें मैं छोटे-छोटे topic जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं या जिनसे आने की संभावना है वो करा रही हूँ। और डेली नाइट में आप नौ बजे देखेंगे कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज़ चल रही है, इनको फॉलो करते रहिए। इसके साथ-साथ हिंदी की भी क्लासेस आती हैं जो कि साठ नंबर की हिंदी आपको कंप्लीट यहाँ पर प्रिपेयर कराई जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के अपने HISTORY के क्वेश्चन का। हमारा पहला प्रश्न है, हल्दी घाटी युद्ध में, हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप के अलावा राजपूत सेनापति कौन था? ठीक है, राजपूत सेना का सेनापति कौन था पूछा गया है। ऑप्शन ए है इब्राहिम गार्दी, ऑप्शन बी हकीम सूर, ऑप्शन सी है टार्डी बेग और ऑप्शन डी है महमूद लोदी। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी हकीम सूर। याद कर लीजिए। सिक्सटी सेकेंड, हाँ, सिक्सटी सेकेंड क्वेश्चन है, रज़मनामा किस हिंदू ग्रंथ का फारसी अनुवाद है? ऑप्शन ए है रामायण, ऑप्शन बी है महाभाष्य और ऑप्शन डी है अष्टाध्यायी। तो याद रखिए महाभारत का जो फारसी में अनुवाद किया गया उसका नाम क्या है? रज़मनामा। ठीक है, ये आंसर सी करेक्ट होगा। अब सिक्सटी थर्ड क्वेश्चन देखिए, भारत में अंग्रेजों की सफलता तथा फ्रांसीसियों की असफलता के कारण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन, जो पहला कथन है, अंग्रेजों को बंगाल विजय से अपार धन एवं जनशक्ति का मिलना। स्टेटमेंट सेकंड है, अंग्रेजों की बेहतर नौसैनिक ताकत। तो यहाँ पर दोनों ही कथन सही है। देखिए भारत में अंग्रेजों की सफलता का कारण क्या था? बंगाल उनके हाथ में आ चुका था और उनकी वजह से उनके पास अपार धन, क्योंकि वहाँ पर आप कर, ये लोग कर वसूलने लगे थे। ठीक है, तो क्या हुआ, इनके पास काफ़ी ज़्यादा धन इकट्ठा हो गया, जनशक्ति इनको मिल गई। दूसरा, अंग्रेज़ों की बेहतर नौसैनिक ताकत थी। ठीक है, धीरे धीरे उन्होंने अपने आप को इसमें डेवलप किया। तो यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएंगे और ठीक है, इसके लिए आंसर हम लोग देख लेते हैं, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। यहाँ पर देखिए ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, दोनों सही हैं। अगला प्रश्न है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करिए। अब यहाँ पर कुछ विद्रोह दिए गए हैं और उनको मैच करने के लिए उनकी डेट दी गई है। हम ये सीरीज़ जब भी HISTORY की देख रहे हैं तो उसमें ऐसे प्रश्न आए हुए हैं, या तो कालक्रमानुसार लगाने के लिए जो भी इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुए हैं वो चाहे गांधी जी के समय में हो या फिर अंग्रेजों के काल में कुछ हुआ हो, उसके साथ साथ कोई भी विद्रोह हुए हों तो उनसे प्रश्न आए हैं। इन topic को प्रिपेयर करना, इसीलिए हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, क्योंकि पता चले कौन से topic आपको पढ़ने हैं और कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए रंपा विद्रोह है, पाबना किसान विद्रोह है, बंगाल नील विद्रोह है, जयंतिया विद्रोह है। अब इनके सामने डेट दी गई है। पिछली सीरीज़ में आपने कुछ डेट याद कर ली थी, अब इसमें याद कर लीजिए। तो कुछ कुछ करके भी आपको पूरा याद हो जाना। अगर आप topic wise कर रहे हैं तो दोपहर एक बजे वाली क्लास लीजिए। अब बात करते हैं रंपा विद्रोह। तो रंपा विद्रोह होता है 1879 टू 1880। ठीक है, ये इसकी डेट है, ये लास्ट क्लास में भी मैंने कराया है। इसके बाद देखिए पाबना विद्रोह, पाबना किसान विद्रोह है, इसको याद कीजिए, ये है 1873 से 1876 तक। फिर बंगाल का नील विद्रोह 1859 से 60, जयंतिया विद्रोह, इसको याद रखिए 1862 1863, ठीक है। तो आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। और इस तरह आप डेट भी याद कर लीजिए, फिर से मेरे साथ याद कीजिए, रंपा विद्रोह 1879 टू 1880, फिर पाबना का याद रखिए 59 टू 60, 18 में ही हुए हैं सब। फिर बंगाल नील विद्रोह, माफ़ कीजिएगा पाबना विद्रोह होता है 1873 से 1876, नील विद्रोह जो होता है 1859 टू 60 होता है, ठीक है, ये इजीली याद भी हो जाएगा। फिर जयंतिया याद रखिए 1860 से 1863, ऑप्शन बी करेक्ट है, राइट। अगला प्रश्न है, देखिए ये इतिहास के प्रश्नों को ज़रूर सॉल्व कीजिए क्योंकि यहाँ पर कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जिनसे, जिनके ऑप्शन से क्वेश्चन बन जाते हैं, तो स्टेटमेंट भी बहुत अच्छे से प्रिपेयर करिए। सिक्सटी फिफ्थ क्वेश्चन है, लाठी क्लब की स्थापना, माफ़ कीजिएगा, हाँ, लाठी क्लब की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की थी? ऑप्शन ए है भगत सिंह, ऑप्शन बी है लाला लाजपत राय, ऑप्शन सी बाल गंगाधर तिलक और ऑप्शन डी बिपिन चंद्र पाल। और इसका आंसर सही होगा ऑप्शन सी बाल गंगाधर तिलक। अब सिक्सटी सिक्स्थ क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है, ठीक है। कुछ एसोसिएशन दिए गए हैं, कुछ समितियां दी गई हैं और उनकी स्थापना किसने की, उनसे रिलेटेड जो भी मेंबर हैं उनके बारे में पूछा गया है। तो सबसे पहले इंडियन एसोसिएशन दिया गया है, फिर पूना सार्वजनिक सभा दी गई है, बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन है, डी में मद्रास महाजन सभा है। अब इनको मैच करना है, सामने वाली लिस्ट में आनंद चार्लू हैं, सुरेंद्र नाथ बनर्जी हैं, महादेव गोविंद रानाडे हैं और फिरोज शाह मेहता है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं ऑप्शन ए वाले सेक्शन से। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने की थी। अभी याद कर लीजिए, इंडियन एसोसिएशन सुरेंद्र नाथ बनर्जी। और पूना सार्वजनिक सभा के लिए याद रखना है एम जी रानाडे, महादेव गोविंद रानाडे, ठीक। बम्बई प्रेसिडेंसी फिरोज शाह मेहता और मद्रास महाजन सभा आनंद चार्लू, याद हो जाएगा। ऑप्शन सी ए करेक्ट होगा, माफ़ कीजिएगा, ऑप्शन ए करेक्ट है। सूची ए को सूची दो से सम्मिलित कर दिया गया है और इसको आप प्रिपेयर कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सड़सठवां है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन ए है यंग बंगाल आंदोलन और इससे रिलेटेड व्यक्ति दिए गए हेनरी विवियन डिरोजियो। दूसरा है बहिष्कृत हितकारिणी सभा और इनमें दिया गया है ज्योतिबा फूले। ऑप्शन सी है थियोसॉफिकल सोसाइटी कर्नल अल्कॉट दिए गए हैं। ऑप्शन डी में यूनाइटेड इंडियन पैट्रियोटिक एसोसिएशन और इसमें सैयद अहमद खान दिए गए हैं। दिया गया है वो ही गलत है। बहिष्कृत हितकारिणी सभा से भीमराव अंबेडकर जी रिलेटेड हैं, 1924 में इसकी स्थापना होती है। तो ज्योतिबा फूले यहाँ पर गलत दिया गया है। और ज्योतिबा फूले के बारे में याद रखना है तो 1851 में इन्होंने बालिका विद्यालय की स्थापना की थी, है ना। तो यहाँ पर ये जो ज्योतिबा फूले वाला ऑप्शन है, ऑप्शन बी करेक्ट नहीं है और यही ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपीरियल गजेटियर के संकलनकर्ता कौन थे? ऑप्शन ए है कॉलिन क्लर्क, ऑप्शन बी है William Wilson Hunter, option C है चार्ल्स इलियट और ऑप्शन डी है विलियम डिगली।
इंपीरियल गजेटियर के जो संकलन करता है वो विलियम विल्सन हंटर हैं। इनको ऑप्शन बी करेक्ट कर लीजिए, याद कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन आज़ाद हिंद फौज आईएनए से जुड़े हुए नहीं थे पूछा गया है। ऑप्शन ए है राशिद अली हैं, ऑप्शन बी शहनवाज हैं, ऑप्शन सी है P K Sehgal, option D B C Dutt. तो इसमें से बी सी दत्त नहीं थे, ऑप्शन डी करेक्ट है। इसके अलावा रशीद अली, शाहनवाज और पी के सहगल इससे रिलेटेड थे। तो याद रखिए आज़ाद हिंद फौज के बारे में। बयालीस के भारत छोड़ो आंदोलन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? ऑप्शन ए है इसका नेतृत्व महात्मा गांधी द्वारा किया गया। ऑप्शन बी है कांग्रेस को एक असंवैधानिक संस्था घोषित किया गया। ऑप्शन सी है यह एक अहिंसक आंदोलन था और ऑप्शन डी यह एक स्वतः स्फूर्त आंदोलन था। इसमें ऑप्शन सी करेक्ट नहीं है, सत्य नहीं है। इसके अलावा सभी सही दिए गए हैं, तो इसको याद कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए। इनको कालक्रमानुसार लगाना है, जैसे कि क्रिप्स प्रस्ताव है, अगस्त प्रस्ताव है, वेवेल योजना है, सी आर फॉर्मूला है, है ना। ऐसे इनकी डेट याद रखनी है। जैसे कि क्रिप्स मिशन की बात करें तो ये मार्च 1942 में आया, फिर इससे पहले अगस्त प्रस्ताव आ चुका था आठ अगस्त 1940, ऐसे करके आपको याद रखना है। अब यहाँ पर यहाँ पर कालक्रमानुसार अगर लगाएंगे तो सबसे पहले अगस्त प्रस्ताव हो जाएगा, फिर क्रिप्स मिशन, फिर वेवेल योजना, माफ़ कीजिएगा, फिर इसके बाद सी आर फार्मूला है और फिर वेवेल योजना है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, ईश्वर के बारे में सोचने के लिए मेरे पास वक्त नहीं है क्योंकि अभी इस धरती पर बहुत काम किया जाना, ये कथन किसका है? ए ऑप्शन है स्वामी विवेकानंद, बी है स्वामी दयानंद सरस्वती, सी है स्वामी रामकृष्ण परमहंस और डी है स्वामी ईश्वरचंद्र विद्यासागर। और इसका सही उत्तर हो जाएगा डी, ईश्वरचंद्र विद्यासागर द्वारा। पर विचार कीजिए और इनको भी क्या करना है, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। सबसे पहले दिया गया है क्लाइव का पुनः भारत अभियान, फिर है इलाहाबाद की संधि, थ्री है बक्सर का युद्ध और फोर्थ है वॉरेन हेस्टिंग का भारत का गवर्नर बनना। तो देखिए सबसे पहले तो होता है बक्सर का युद्ध। बक्सर का युद्ध ये मैंने शॉर्ट्स में कंप्लीट कराया, आप लोग वो ज़रूर देखिए, वहाँ पर सारी डेट और किसके किसके बीच हुआ है कंप्लीट कराया मैंने। पर याद कर लीजिए ब्रिटिश सेना का और हेक्टर मुनरो इसका नेतृत्व कर रहे थे और उनके सामने जो संयुक्त सेनाएं थी उसमें अवध के नवाब शुजाउद्दौला होते हैं, मुगल नवाब, मुगल के जो बादशाह हैं शाह आलम द्वितीय वो होते हैं और उनके साथ साथ मीर कासिम जो बंगाल का सूबेदार होता है या बंगाल का नवाब आप कह सकते हैं, ये तीनों लोग की संयुक्त सेना होती है जो कि अंग्रेज़ों से हार जाती है। तो बक्सर का युद्ध जब ख़त्म होता है तब क्या होता है, रॉबर्ट क्लाइव फिर से भारत आता है और जब ये फिर आता है तो ये क्या करता है, शुजाउद्दौला जो कि अवध के नवाब है और शाह आलम द्वितीय इनके साथ करता है इलाहाबाद की संधि, प्रथम और द्वितीय दो संधि होती हैं।
इस संधि के बाद में जब क्लाइव वापस जाता है तब वारेन हेस्टिंग भारत का गवर्नर जनरल बनता है। तो सबसे पहले बक्सर का युद्ध, फिर रॉबर्ट क्लाइव पुनः भारत आता है, फिर इलाहाबाद की संधि होती है और वारेन हेस्टिंग गवर्नर बनता है। तो थ्री वन टू फोर ये इसका सही उत्तर है। और इसके लिए आपको शॉर्ट्स देखना पड़ेगा, तब आपको डेट और बाकी चीज़ें वहाँ पर मिल जाएंगी और आप प्रिपेयर कर सकते हैं। इसलिए डेली जो शॉर्ट्स आ रहे हैं उनको भी करते रहिए और साथ में आप ये क्लासेस भी करते रहिए। सेवेंटी फोर्थ क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। यहाँ पर कुछ संधियाँ दिए गई हैं और उनके सामने दूसरी सूची में उनकी डेट दी गई है। जैसे कि इलाहाबाद की संधि है, एक्सला चैपल की संधि है, ला बुर्दनासे द्वारा मद्रास पर अधिकार है, फिर डुप्ले की पदच्युति है, मतलब डुप्ले को कब हटाया गया पद से। अब इसमें डेट है 1754, 1746, 1748, 1765। इसको मैच करना है। तो अभी मैंने क्या बताया, बक्सर का युद्ध होता है सत्रह सौ चौंसठ में, फिर सत्रह सौ पैंसठ में जब रॉबर्ट क्लाइव वापस आता है तो क्या हो जाता है, सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद की संधि होती है, अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर का युद्ध होता है। अब यहाँ पे पहला तो मैच कर लिया, ठीक है। अब बात करते हैं एक्सला सैपल, 1748 में एक्सला सैपल की संधि होती है, ठीक है। फिर जो ऑप्शन सी है, ला बुर्दनासे द्वारा मद्रास पर अधिकार हो जाता है सत्रह सौ छियालीस में, और सत्रह सौ चौवन में ही डुप्ले को क्या होता है, पद से हटा करके वापस बुला लिया जाता है। इस तरह से ऑप्शन बी करेक्ट होगा, ठीक है, सेवेंटी फोर्थ का बी। फिफ्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित घटनाओं को उनको कालक्रमानुसार लगाना है। अभी हमने इसकी बात की थी। गांधी इरविन समझौता है, पूना पैक्ट है, पूर्ण राष्ट्रीय स्वतंत्रता की घोषणा है, और उसके बाद है सविनय अवज्ञा आंदोलन, ठीक है। ऐसे हम लोग को बताना है कौन पहले हुआ कौन सा बाद में है। तो सबसे पहले पूर्ण स्वराज की घोषणा हो जाती है, थर्ड वाला। उसके बाद याद रखिए सविनय अवज्ञा आंदोलन होता है, ठीक है। अब इसके बाद आपको याद रखना है गांधी इरविन पैक्ट और उसके बाद पूना पैक्ट, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो serial three four one two हो जाएगा। जो भी क्वेश्चन इसमें कर रहे हैं इन टॉपिक को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करिए, क्योंकि यहाँ से प्रश्न आप लोग देख रहे हैं बार बार ही पूछे जा रहे हैं, तो इन टॉपिक को करना ही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित है? एक है सहकारिता आंदोलन एम के गांधी द्वारा, फिर है Etawah pilot project Albert Mayer द्वारा, सी है अधिक अन्न उपजाऊ अभियान जे एल नेहरू द्वारा, और सेवा ग्राम प्रोजेक्ट विनोबा भावे द्वारा। तो यहाँ पर ये इटावा पायलट प्रोजेक्ट नहीं मैच्ड है, यही ऑप्शन हो जाएगा, बाकी सारे सही हैं। अगला प्रश्न है, इसमें भी कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो कुछ अधिनियम दिए गए हैं और उनके वर्ष दिए गए हैं। पहला है राजद्रोही सभाओं को रोकने का अधिनियम 1908 बताया जा रहा है, विस्फोटक पदार्थ अधिनियम 1908, भारतीय फौजदारी कानून संशोधन अधिनियम 1908, इसके साथ साथ समाचार पत्र अपराधों के लिए प्रोत्साहन अधिनियम 1908 आता है। तो ये फर्स्ट नहीं मैच्ड है, यही ऑप्शन सही होगा, उसके अलावा सारे मैच्ड हैं।
अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। इसमें कुछ क्षेत्र दिए गए हैं, कुछ शहर जो खोजे गए हैं और किसने उनकी खोज की है, खोजकर्ता के नाम दिए गए हैं। जैसे कि हड़प्पा है, हस्तिनापुर है, तक्षशिला है और कौशाम्बी है। अब इसकी खोज जैसे कि इसकी खुदाई की गई तो एन जी मजूमदार दिए गए 1936 से सैंतीस, जॉन मार्शल 1913 से चौंतीस, दयाराम साहनी द्वारा समय दिया गया और बीबी लाल द्वारा। तो इसमें मुझे लगता है हड़प्पा तो सभी को याद होगा, ये आराम से आप मैच कर सकते हैं। हड़प्पा की खोज किसने की? दयाराम साहनी ने। 1923 से 24 में इसकी होती है, फिर 1924 से 25 तक इसकी खुदाई होती है। फिर बात करते हैं हस्तिनापुर की, बीबी लाल 1950 से उन्नीस सौ बावन। फिर याद करिए तक्षशिला जॉन मार्शल 1913 से 1934 और फिर कौशाम्बी एन जी मजूमदार 1936 से उन्नीस सौ सैंतीस। ऑप्शन सी करेक्ट है। सेवेंटी नाइन्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन ए अंग, चंपा और कौशल का, कौशल की राजधानी अहिछत्र दी गई, वत्स की कौशाम्बी, मत्स्य की विराटनगर। तो कौशल की गलत है, बाकी सारे सही हैं, यही सुमेलित नहीं है। ये महाजनपद दिए गए हैं आपको उनके बारे में, ठीक है। तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा। महावीर स्वामी को किस नदी के तट पर ज्ञानोदय प्राप्त हुआ था? स्वर्ण सिक्ता, पलाशिनी, गंगा या रिजुपालिका, ठीक है। तो 540 ईसा पूर्व होता है महावीर स्वामी का जन्म और ये हुआ था रिजुपालिका नदी के पास इनको ज्ञान की प्राप्ति होती है, ठीक है। ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई? रिजुपालिका नदी के तट पर। तो ऑप्शन डी करेक्ट होगा। यहाँ तक हमने इतिहास के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखा है। ऐसे और प्रश्नों के साथ मैं नेक्स्ट सीरीज़ में आऊँगी, ठीक है। वहाँ पर मैं और आगे के क्वेश्चन आपको सॉल्व कराऊंगी। इसके साथ साथ आप और भी subject देखेंगे, ज्योग्राफी की भी सीरीज़ चल रही है, ज्योग्राफी के साथ साथ HISTORY तो मैं करा ही रही हूँ, साइंस की इंग्लिश हिंदी दोनों में है, ठीक है। यूपी स्पेशल भी चल रहा है, तो आप सारे subject मेरे साथ कंप्लीट कर सकते हैं। RO/ARO 2023 की कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए इस चैनल से जुड़े रहें। ये चैनल आपको दोपहर एक बजे और उसके साथ साथ जो रात की नौ बजे की क्लास, इन दोनों को कंप्लीट कीजिए। इन दोनों में आपके पूरे कोर्स को कंप्लीट कराया जा रहा है। तो चलिए ऐसे ही और कंटेंट के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए तो और भी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।